आज बनाएँगे Onion pakora, यानी कि कांदे की भजी। उसके लिए हम लेंगे दो ऑनियन, उसको ऐसे ही स्लाइस में काट लेंगे, उसको बने उतनी सेपरेट कर लेंगे। मीडियम साइज़ में हम ये काटेंगे, ज़्यादा मोटी भी नहीं और पतली भी नहीं, ऐसे करके हम सारी onions को काट लेंगे और थोड़ी सी सेपरेट कर लेंगे। उसके बाद उसके अंदर लेंगे हम Besan, Rice Flour. Rice Flour से क्रिस्पी बनते हैं और सॉल्ट अपने स्वाद के अनुसार, Ajwain, Turmeric Powder, Red Chilli Powder और Lemon Juice. थोड़ा सा पानी लेके हम उसको मिक्स कर देंगे। यहाँ पे ज़्यादा आटा और ज़्यादा पानी नहीं यूज़ करना है, थोड़ा थोड़ा पानी लेके हम उसको मिक्स कर देंगे तो बेसन है और Rice Flour अच्छे से कोट हो जाए। उसके बाद हम एक पैन में तेल गरम करने को रखेंगे और केयरफुली चम्मच की मदद से या तो हाथ की मदद से हम उसमें पकौड़े बनाएँगे। और इस टाइम पे हमारी फ्लेम है वो मीडियम रहेगी क्योंकि प्याज को पकने में थोड़ा टाइम लगेगा। और ये हम डीप फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पे और सारे पकौड़े इसे बना देंगे। और बीच बीच में दो तीन बार इसे पलटाते रहेंगे। जब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए तब तक हम ऐसे ही पलटाते रहेंगे और पकाते रहेंगे बीच बीच में। तो ये हमारे ऑनियन पकौड़े बनके रेडी है। चाय के साथ, कर्ड की चटनी के साथ बहुत टेस्टी लगता है।